आखिरकार वही हुआ जिस बात का डर था, जिस बात का अंदेशा था, वो बात सच हो गई और आजम खान के बेटे की विधानसभा की सदस्यता चली गई। एक पिक्चर आई थी 1975 के अंदर, उस पिक्चर का नाम था खेल खेल में, और पिक्चर में गाना है जिसका एक बोल है, खुल्लम खुल्ला प्यार करेंगे हम दोनों, अब नहीं इस दुनिया से डरेंगे हम दोनों। लेकिन मौजूदा राजनीति की पिक्चर अगर आप देखेंगे तो लगता है कि खुल्लम खुल्ला वार करेंगे हम दोनों, इस संविधान से, इस लोकतंत्र से नहीं डरेंगे हम दोनों। ये हम दो कौन हैं और वो कौन दो हैं जिसके ऊपर लगातार तलवार लटकी हुई थी। एक तरफ तो चुनाव में हार दर हार और दूसरी तरफ दूसरी तरफ कानून का वार। ये मौजूदा राजनीति के अंदर आजम खान के ऊपर, उनके पूरे परिवार के ऊपर एक ऐसा ग्रहण लगाया है कि आजम खान, जिसका परिवार, जिसका राजनीतिक वर्चस्व, जिसकी तूती बोलती थी, लेकिन वो परिवार आज एक के बाद एक उनके ही अपने गढ़ में चुनावी हार का सामना कर रहा है और दूसरी तरफ कानून का वार। क्या कहेंगे इसको? और आजम खान के बेटे की विधानसभा का, उनकी सदस्यता का चले जाना, हालाँकि मैंने ये खबर आपको बताई थी और मैं बता, मैंने आपको बताया था कि कैसे जो है अब ये तय है कि उनकी विधानसभा की सदस्यता जाएगी, लेकिन सोचिए जरा किस तरह से राजनीतिक मोहरे कहां-कहां पर सेट किए जा रहे हैं और राजनीतिक मोहरे किस तरह से चले जा रहे हैं। आजम खान के परिवार के बारे में और उनके हाल के अंदर अभी दो साल के आजम खान को और उनके बेटे को सजा हुई है, लेकिन किस तरह से आजम खान करीब 27-28 महीने की जेल काटने के बाद, 27-28 महीने की जेल के बाद में जनवरी 2022 में एक साल की खुली हवा की सांस थी और जनवरी 2023 के जाते जाते खबर सामने आ गई। एक साल बाद खबर मैं आपको दिखाता हूं। आजम खान के बेटे अब्दुल्ला की विधानसभा सदस्यता गई, दो साल की सजा के बाद में फैसला, रामपुर की सवार सीट रिक्त घोषित, तो खाली घोषित कर दी गई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आजम खान के मामले में भी यही हुआ था। आजम खान को जैसी सजा हुई उनकी सीट भी खाली घोषित कर दी गई थी और वही सेम पैटर्न यहां पर उनके बेटे के लिए भी हुआ है।
और किस तरह से अब अगला टारगेट हो सकता है, क्योंकि आजम खान के खुद जो है उनकी राजनीतिक पारी, वो आप मान करके चलिए कि अब जो है वो कब चुनाव लड़ेंगे, कब क्या होगा वो मालूम नहीं। अब उनके बेटे को न केवल यहां पर दो साल की सजा हुई है, बल्कि अगले छह साल के लिए चुनाव भी नहीं लड़ सकते वो, और इसीलिए विधानसभा भी सदस्यता भी चली गई है। और अब अगला निशाना क्या उनकी जौहर यूनिवर्सिटी होगा? पूरी कहानी को जरा आप सुनिए और फिर जो है वो गाना भी अपने मन ही मन में याद कीजिए, खुल्लम खुल्ला प्यार और खुल्लम खुल्ला वार, कौन सी चीज यहां पर ठीक नजर आती है? प्यार और वो तो चीजें खैर नहीं है, लेकिन क्या वार है या नहीं है, इस बात को आप तरासिए, इस बात को आप तलाशिए, टटोलिए कि खुल्लम खुल्ला वाकई वार है और क्या वाकई देश की संविधान और देश के कानून और देश के लोकतंत्र उसका लिहाज है या नहीं है। एक पंद्रह साल पुराने मामले में जिसमें सड़क पर धरना दिया गया था, जाम लगाया गया था, उसकी वजह से आजम खान को आज और उनके बेटे को दो दो साल की सजा, और इस पूरे मामले में बाकी के लोगों को रिहा कर दिया गया है। आजम खान और उनके बेटे को सजा है, बाकी को रिहा है। देखिए जरा, हिंदुस्तान ने इसमें आगे लिखा है कि लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत अगर किसी जनप्रतिनिधि को दो साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो उसे तत्काल विधानसभा की सदस्यता के अयोग्य मान लिया जाता है और सजा काटने के बाद भी वह छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकता है, जो बात मैंने आपको बताई। अब जो है वो किन किन को बरी किया गया मैं आपको बताता हूं। एमपी एमएलए कोर्ट ने पंद्रह साल पुराने छजलैट बवाल में सपा नेता आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को दोषी मानते हुए दो दो साल की सजा सुनाई। इस प्रकरण में सपा कोर्ट ने सपा के दो विधायकों समेत सात को बरी कर दिया है। दो समाजवादी पार्टी के विधायकों समेत सात लोगों को बरी कर दिया, लेकिन आजम खान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम वो कहां पर हैं और कहां पर पहुंचेंगे, अभी तो इस बात का इंतजार कीजिए। सजा के बाद आजम और उनके बेटे की जमानत अर्जी को मंजूर कर ली गई है। साथ ही सजा पर अपील दाखिल करने के लिए एक माह का समय दिया गया है। लेकिन किस तरह से आजम खान के परिवार को, उनके वर्चस्व को चुनौती दी गई, ये खबर जरा आप देखिए और इससे समझ में आएगा कि कैसे जो है वो घेराबंदी हुई है। जिस सीट पर, जिस रामपुर सीट पर तूती बोलती थी, वहां अपना बूथ तक हार गए आजम खान, मिले सिर्फ सतासी वोट। यहां पर भाजपा को छियानवे वोट मिले और आजम खान को अपने ही बूथ के ऊपर केवल और केवल सतासी वोट मिले, सत्तासी।
यह दिखाता है कि कैसे जो है वो आजम खान को उनके घर से, उनके परिवार को कैसे जो है वो राजनीतिक तौर पर घेराबंदी करके वहां पर पटकनी दी गई है। और आजम खान के यहां पर पटकनी यहां पर खत्म होगी या इससे भी आगे, इससे भी आगे जो है कुछ और बाकी है, क्योंकि आजम खान की पत्नी वो खुद आठ, आठ महीने के लिए, आठ महीने के लिए वो खुद जेल में रह चुकी है। फरवरी 26 फरवरी 2020 के अंदर आजम खान की पत्नी तंजीन फातिमा और आजम खान दोनों ने सरेंडर किया था। आठ महीने बाद दिसंबर 2020 के अंदर उनकी पत्नी को रिहा कर दिया गया, लेकिन आजम खान उसके बावजूद, आजम खान को जो रिहाई मिली वो 27 महीने बाद जनवरी 2020 के अंदर मिली। अब उनकी जो यूनिवर्सिटी है उसको लेकर भी बहुत सारी पहले से कार्रवाई चल रही है, बहुत सारा पहले से चीजें उसके साथ में भी जुड़ी हुई है। आजम खान के ऊपर 90 तक मुकदमे हुए, 90 मुकदमे। अब देखना यही है कि आजम खान के साथ में आगे क्या होता है। लोग सीधे-सीधे कह रहे हैं कि ये राजनीतिक बदले की कार्रवाई के तहत किया गया है, ये राजनीतिक बदला मोदी और योगी अपना ले रहे हैं और एक के बाद एक उनके बयानों को आधार बना करके उनके ऊपर कार्रवाई हो रही है। आप क्या सोचते हैं, क्या ये खुल्लम-खुल्ला वार है या सब कुछ कानून के दायरे में हो रहा है? आपकी राय क्या है? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। इस वीडियो को खूब शेयर करें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब करें। साथ में जो बेल आइकन है घंटी, उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।